आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा क्वेश्चन है, कोशिका झिल्ली पदार्थों के परिवहन में किस प्रकार अपनी भूमिका अदा करती है? तो कोशिका झिल्ली जो होती है, लिखेंगे कोशिका झिल्ली ये किस प्रकार से पदार्थों का परिवहन करती है, आइए देखते हैं। तो इसमें एक क्रिया तो होती है परासरण की, ठीक है। परासरण की क्रिया द्वारा क्या होता है, झिल्ली के माध्यम से क्या होता है, यह झिल्ली अर्धपारगम्य झिल्ली का कार्य करती है। और इसमें क्या होता है कि जो विलायक के अणु अणु होते हैं वे कैसे गति करते हैं, वे गति करते हैं कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर। यहाँ पर लिखेंगे कम सांद्रता से कम सांद्रता से कहाँ गति करते हैं, से अधिक सांद्रता की ओर, ठीक है। जिससे क्या होता है कि यदि कोशिका के अंदर सांद्रता अधिक होती है तो बाहर से तत्व आ जाते हैं कोशिका के अंदर। और दूसरी प्रक्रिया होती है विसरण की। विसरण में क्या होता है कि अणु कहाँ गति करते हैं, अणु गति करते हैं अधिक सांद्रता से, अधिक सांद्रता से कहाँ गति करते हैं, कम सांद्रता की ओर, ठीक है। तो जैसे कि हमारी कोशिका के अंदर ग्लूकोज की अधिकता हो जाती है तो क्या होता है, विसरण के द्वारा अधिक सांद्रता से बाहर, कोशिका के बाहर कम सांद्रता में ग्लूकोज के अणु गति करने लगते हैं। तो इस प्रकार क्या होता है कि इसमें संभव हो पाती है पदार्थों का परिवहन, ठीक है। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।